फ्रेंड्स, आज हम great Indo Anglian poetess Sarojini Naidu की लिखी poem in the Bazaars of Hyderabad को डिस्कस करेंगे दोस्तों। ये पोएम Sarojini Naidu की 1912 में आने वाली anthology the bird of time में पब्लिश हुई थी दोस्तों। फाइव स्टेंजाज में लिखी ये पोएम हैदराबाद की संस्कृति को बयां करती है दोस्तों। Sarojini Naidu हैदराबाद से ही बिलोंग करती थी और उन्होंने इस बाजार को बहुत नज़दीक से देखा था। चलिए अब इस पोएम को समझते हैं दोस्तों। What do you sell O ye merchants. Sarojini Naidu merchants यानी कि व्यापारियों से पूछती है कि ओ मर्चेंट्स, ओ व्यापारी लोग, तुम क्या बेचते हो? Richly your wares are displayed. Wares means here सामान। तुमने अपने सामानों को तो बहुत रिचली यानी कि बहुत सुंदर तरीके से डिस्प्ले पर रखा हुआ है, अर्थात तुमने अपने वेयर्स सामान को बहुत अच्छे से लगा रखा है। इस स्टेंजा की नेक्स्ट लाइंस में मर्चेंट्स जवाब देते हैं। वो कहते हैं कि हम turbans of crimson silver, tunics of purple brocade, mirrors with panels of amber और daggers with handles of jade, इन चार चीज़ों को बेचते हैं। Turbans of crimson and silver means गहरे लाल और चांदी के रंग की पगड़ियाँ। ट्यूनिक्स महिलाओं की बिना आस्तीन की लंबी और ढीली पोशाक को कहते हैं दोस्तों, जो पर्पल ब्रोकेड यानी कि बैगनी रंग के फैब्रिक की बनी हुई है। टर्बन्स और ट्यूनिक्स के अलावा तीसरी चीज जो ये व्यापारी लोग बेचते हैं वो है mirrors with panel of amber, अर्थात ऐसे शीशे जिनका बॉर्डर एम्बर नाम की धातु से बना हुआ है। और इसके अलावा they are also selling daggers with handles of jade. Daggers means खंजर और जेड एक ग्रीन कलर के स्टोन को बोलते हैं जो ज्वेलरी बनाने के काम आता है। वो मर्चेंट्स जेड के हैंडल वाले डैगर्स यानी कि खंजरों को भी बेचते हैं दोस्तों। चलिए अब नेक्स्ट स्टेंजा पे आ जाते हैं। नेक्स्ट स्टेंजा में पोइटेस वेंडर्स यानी कि विक्रेताओं से प्रश्न पूछती है, what do you weigh O ye vendors.
ओ वेंडर्स, आप क्या तोलते हो? वे मीन्स हियर तोलना। वेंडर्स जवाब देते हैं saffron and lentil and rice. हम इन तीन चीज़ों को तोलते हैं। सेफ्रन मीन्स केसर, लेंटिल कहते हैं दाल को, मसूर की दाल, राइस मीन्स चावल। अर्थात हम केसर, मसूर की दाल और चावल को तोलने का काम करते हैं। पोइटस अब आगे बढ़ती है और मेडन्स यानी कि कुंवारी अर्थात अनमैरिड गर्ल्स से प्रश्न करती हैं, what do you grind O ye maiden. ओ कुंवारी लड़कियों, तुम क्या पीसती हो? लड़कियाँ जवाब देती हैं कि हम सैंडलवुड, हिना और स्पाइस को पीसने का काम करते हैं। सैंडलवुड मीन्स चंदन, हिना मीन्स मेहंदी और स्पाइस का मतलब मसाला होता है दोस्तों। इसके बाद पोइटस पेडलर्स यानी कि फेरी वालों के पास आती है और उनसे पूछती है, what do you call O ye peddlers. ओ फेरी वालों, तुम आवाज़ लगा लगा कर क्या बेच रहे हो? पेडलर्स यानी कि फेरी वाले जवाब देते हैं, हम चेसमैन और आइवरी डाइस बेच रहे हैं। अर्थात हम शतरंज के मोहरे और हाथी दांत से बने हुए डाइस यानी कि पासे को बेचते हैं। अब पोइटस गोल्ड स्मिथ्स यानी कि सुनारों से प्रश्न पूछती है, what do you make O ye goldsmiths. ओ सुनारो, तुम गोल्ड के कौन-कौन से आर्टिकल्स बनाते हो? गोल्ड स्मिथ्स जवाब देते हैं, हम विस्लेट, एंकलेट और रिंग बनाते हैं। अर्थात हम कंगन जो रिस्ट के ऊपर पहना जाता है उसे बनाते हैं, एंकलेट यानी कि पायल और रिंग अर्थात अंगूठी को बनाते हैं। आगे गोल्ड स्मिथ्स बोलते हैं, bells for the feet of blue pigeons frail as a dragon fly's wing. वो ब्लू पिजन्स नीले कबूतरों के पांव के लिए नाजुक घंटियां भी बनाते हैं और ये इतनी फ्रेयल, इतनी पतली और कमजोर होती हैं जितना कि ड्रैगन फ्लाइज का पंख होता है। आगे भी गोल्ड स्मिथ ही जवाब दे रहे हैं और कह रहे हैं, girdles of gold for the dancers and scabbards of gold for the king.
अर्थात वो डांसर्स के लिए गर्डल्स यानी कि कमरबंद बनाते हैं। इसके अलावा सुनार राजाओं के लिए स्केबर्ट्स बनाने का काम भी करते हैं। स्केबर्ट्स का मतलब मयान होता है दोस्तों, जिसका प्रयोग राजा अपनी तलवार या खंजर रखने के लिए करते हैं। Let's move on to the next stanza now. अब
पोएटेस फल विक्रेताओं के पास आती है और उनसे पूछती है।
What do you cry O ye fruitmen, ओ फल विक्रेताओं, तुम किस चीज को बेचने के लिए इतनी जोर जोर से आवाजें लगा रहे हो? फ्रूटमैन जवाब देते हैं कि हम तीन फलों को सिट्रॉन, पोमीग्रेनेट और प्लम को बेच रहे हैं। हम तीन फल नींबू, अनार और बेर बेचते हैं। कवयित्री आगे बढ़ती है और म्यूजिशियंस यानी कि संगीतज्ञों को देखकर उनसे पूछ लेती है, ओ म्यूजिशियंस, आप लोग क्या बजाते हो? जवाब मिलता है, हम सितार, सारंगी और ड्रम बजाने का काम करते हैं। फिर पोइटेस मैजिशियंस यानी कि जादूगरों से पूछती है, आप क्या चैंट कर रहे हैं, अर्थात आप किन मंत्रों का जाप कर रहे हैं? मैजिशियंस जवाब देते हैं, spells for the aeons to come. हमारे द्वारा जपे जाने वाले इस मंत्र का असर कई आने वाले सालों तक देखने को मिलेगा। दोस्तों, ये हमारी पोएम का फिफ्थ और लास्ट स्टेंजा है। What do you weave O ye flower girls with tassels of azure and red. अब Sarojini Naidu फ्लावर गर्ल्स से पूछती हैं, नीले और लाल रंग के टेसल्स यानी कि धागों के गुच्छों से तुम क्या बुनती हो? फ्लावर गर्ल्स जवाब देती हैं कि हम लोग crowns for the brow of a bridegroom, अर्थात दूल्हे के मस्तक पर लगाए जाने वाले क्राउन, मुकुट या सेहरे को बुन रहे हैं। और हम लोग चैपलेट्स यानी कि फूलों की माला बनाते हैं जो दूल्हे के बेड को गार्लैंड यानी कि फूलों से सजाने का काम करेंगी। फ्लावर गर्ल्स पोएम की लास्ट टू लाइंस में बोलती हैं, sheets of white blossoms
New garnered.
to perfume the sleep of the dead. यहाँ फ्लावर गर्ल्स जवाब दे रही हैं, हम सफ़ेद रंग की फूलों की चादर भी बनाते हैं जिसे मरे हुए आदमी के लिए बिछाया जाता है और वो चादर हमेशा के लिए सो चुके उस मृतक की स्लीप को परफ्यूम यानी कि सुगंधित बनाए रखने का काम करती है। और इसी के साथ हमारी ये पोएम समाप्त हो जाती है दोस्तों। धन्यवाद।